नमस्कार, VISAHUBB HINDI में आपका स्वागत है। बात करते हैं कनाडा की लेटेस्ट अपडेट के बारे में। ये मेरे हाथ में आप पेपर देख रहे हैं, इसमें सारी डिटेल रिसर्च करने के बाद मैं आपको प्रॉपरली आसान तरीके में बता रही हूँ कि कनाडा की लेटेस्ट अपडेट है क्या Tourist visa से रिलेटेड। जैसे कि टेन इयर्स का, दस साल का मल्टीपल एंट्री visa Tourist का मिलता है, अब उसकी ड्यूरेशन जो है ना वो कम हो जाएगी। मतलब अब डिपेंड करेगा पर्पस पे कि आपका पर्पस क्या है, कितने दिनों के लिए आप जाना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग ही आपको वीज़ा इश्यू होगा। ये भी हो सकता है एक महीने का मिले, सिंगल एंट्री मिले, ये भी हो सकता है छः महीने का मिले, साल का मिले। एंड अगर किसी की ट्रैवल हिस्ट्री बहुत अच्छी है, पहले कनाडा जाके आ चुके हैं एंड टाइम पे वापस भी आए हैं अपनी कंट्री में, तो हो सकता है उनका भी टेन ईयर्स का उनको दोबारा वीज़ा मिल जाए। अब कुछ चीज़ें जो है ना वो ध्यान देने वाली हैं, वो क्या है, सबसे पहले आईआरसीसी ने क्या किया है, वीज़ा ऑफिसर्स जो हैं अब उनके हाथ में सब कुछ दे दिया है। अब उन्हें, उन्हें ही डिपेंड, उन्हें ही बताना है कि जो प्रोफाइल उनके पास आई है, फाइल उनके पास आई है, उसको असेस करने के बाद अगर वीज़ा ऑफिसर को लगता है कि इन्हें दस साल का वीज़ा देना है तो वो देंगे। अगर उन्हें लगता है कि इनका जो पर्पस है बहुत शॉर्ट है, सिर्फ घूमने के लिए जाना है दस पंद्रह दिन के लिए, तो आपको जो वीज़ा है Tourist visa कनाडा का, वो थोड़ा शॉर्ट स्टे मिल जाए। एंड ये हो सकता है कि मल्टीपल एंट्री मिल जाए, पर उसके लिए भी अब कई चीज़ें आ गई हैं, कई फैक्टर्स जो हैं वो देखेंगे, उसके बाद ही आपको वीज़ा मिलेगा कनाडा का Tourist visa. अब वो सिंगल होगा, मल्टीपल एंट्री होगा, वो सारा कुछ ऑफिसर्स, वीज़ा ऑफिसर्स के हाथ में है। पहले कई चीज़ें निग्लेक्ट की जाती थी, बट अब कुछ फैक्टर्स बहुत अच्छे तरीके से असेस किए जाएँगे। सबसे पहला मैंने आपको बताया पर्पस, उसके बाद बारी आती है फैमिली टाइज की, कि आपकी इंडिया में फैमिली टाइज क्या है, आप क्या बिजनेस कर रहे हैं, कितना वो एस्टेब्लिश्ड है, आपकी एम्प्लॉयमेंट क्या है, जहां आप जॉब कर रहे हैं वहां पे आपको सफिशिएंट सैलरी मिल रही है, आपकी सेविंग्स हैं, वो सारी चीज़ें भी मैटर करेंगी। अगर आपके पास फंड्स बहुत अच्छे हैं तो हो सकता है आपको मल्टीपल एंट्री visa मिल जाए। अब ट्रैवल हिस्ट्री की बात करते हैं, ये भी चेक होगा कि आप और कई कंट्रीज में घूम के आए हैं कि नहीं, इंडिया से बाहर अब्रॉड कौन-कौन सी कंट्री आप घूमने गए हैं, उसके बारे में भी सारी आप डिटेल पहले भी देते हैं, अब भी आपको देनी पड़ेगी। ये भी एक फैक्टर इंक्लूड हो गया है कि आपकी ट्रैवल हिस्ट्री है या नहीं। अब सपोज एक फ्रेश पासपोर्ट वाले ने अप्लाई किया है, कहीं नहीं घूमने गए, हो सकता है उन्हें फर्स्ट टाइम शॉर्ट visa मिले। एंड अगर आप ऑलरेडी कनाडा जा चुके हैं, दोबारा आपको अप्लाई करना पड़ रहा है वीज़ा कनाडा का Tourist visa, तो वो भी चेक करेंगे कि पिछली बार जब आप कनाडा गए थे कितने टाइम के लिए गए थे। इसलिए हमेशा हम आपको ये कहते हैं कि जितने टाइम का आप लिखते हैं दस पंद्रह दिन का, उतना ही लिखें, उतना ही जाएं और अपनी कंट्री वापस आ जाएं, ताकि नेक्स्ट टाइम के लिए प्रॉब्लम ना आए। आगे बात करूंगी फंड्स की। फंड्स जो हैं, अब वो ये चेक करेंगे कि अगर एक इंसान कनाडा जाना चाहता है साल में एक बार, दो बार, तीन बार, तो इसे मल्टीपल एंट्री दी जाए या ना, वो आपके फंड्स पे डिपेंड करेगा। तो ये कुछ रले मिले हम कह सकते हैं फैक्टर्स हैं जिन्हें असेस किया जाएगा, प्रॉपरली देखा जाएगा, सारी छानबीन की जाएगी एंड उसके बाद जाके आपको वीज़ा मिलेगा। सो Canada Tourist visa अभी भी अप्रूव हो रहे हैं, रिफ्यूजल्स भी आती हैं, बट अब फैक्टर्स चेंज हो गए हैं। शॉर्ट टर्म वीज़ा मिल सकता है, single entry, multiple entry visa officer के हाथ में है।